महाभारत कार्णना हेडंबावन गणाता अलार्सामा पांडवो समय ना मडेला प्राचिन सिवलिंग नो चमतकार जेसिबी नो पंजो टुटी गल्व महाभारत कार्णमा एक समय हेडंबावन तरीके ओडखाता मध्या गुजरातना आणन जिल्लाना बोर्सत्ती तेर किलोमिटर दूर आवेलू अलार्सा गामना अभेटा पूरा विस्तारना तड़ावना खोतकाम दर्मियान सिवलिंग नी प्रतिकृती मडी छे आ प्रतिकृती अंदाजे 15-70 फुट उची छे अने 10 फुट नो घिरावो धरावे छे जे सिवलिंग 15 समय मा स्थापना करवा मा आवी हुआनू मनाई रहियू छे पगवान संकर नू आ सिवलिंग प्राचीन हुआनू प्रतम नजरे देखाये छे अने महाबरतकार ना उससो रूप मा आ सिवलिंग हुआनी वाद ड्रड बनी छे मध्या गुजरात प्राचीन समय मा हेडंबा वन्तरी की ओडखातू हतू जेनो गरंतों मा उल्लेख छे अने पांडव कार दर्मियान आ सिवलिंग नी स्थापना थई हुआनू मानवा मा आवे छे आ वाद वायू वेके प्रसरी जता रोज हज्जारोनी संक्या मा लोकोर दर्सन माटे उम्ती रहिया छे हाल सिवलिंग नी बाजू मा मोटी ध्वजा चड़ावा मा आवी छे त्यां आवी ने भक्तो हार अने नाडिल चड़ावे छे सिवलिंग नी सामे बेसी ने भक्तो भजन केतन साथे दर्सन नो लाब ले छे सरुवात मा आजू बाजू ना विस्ताना लोको आवता हता पन हवे सवराष्ट्र, सूरत अने कच एम दूर दूर थी लोको सिवलिंग ना दर्सन करवा आवे छे नहीं खास वाद तो ए छे के कोतकाम दर्म्यान जेसीवी नो पंजो टूटी पड़ियो हतो पन सिवलिंग ने कोई प्रकार्न नुक्सा नहीं थता आ सिवलिंग ना चमत कार्थी त्यां हाजर सव कोई भगवान सिवना सिवलिंग नी अनुभूती थायाती आ सिवलिंग नी पांडव कार्मा स्थापना थायी होवानू मनाई छे पांडव आ विस्तार्मा गुप्त वासमा रहता हता तेनो पुराणों मा उल्लेक छे अने हेडंबा वन तरीके उडखाता आ विस्तारमा भीमे हेडंबा साते लग्ण करिया हता अने गटोत गच नामनों पुत्रपन थयो हतो ते समय मा लोकोना सरीर मा कदपन मोटा हता अने ते समय पांडवो अने माता कुंता अही गणो समय विताव्यो होई भगवान सिवना सिवलिंग नी स्थापना करी होई तेम मनाई रहियो छे भवे भगवान सिवनों सिवलिंग मडी आवता भाविको मा आस्ता वत्ता मोटी संक्या मा भाविको दर्सन नो लाब लए रहिया छे